हाय दोस्तों, मैं विजय आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो के अंदर हम एक ऐसे स्टॉक की एनालिसिस करने वाले हैं जिसके अंदर यहां से सिर्फ 10% का Risk है और जो रिवार्ड है वो बहुत ज़्यादा है इस स्टॉक के अंदर। और यहाँ पे एक बहुत अच्छा खासा ब्रेकआउट हुआ है और ब्रेकआउट के बाद में उस स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट को रिटेस्ट भी कर लिया है। और अगर मैं यहाँ पे DISCLAIMER दूं तो जिस स्टॉक के बारे में हम बात करेंगे उसके अंदर पाँच सौ रुपये पे मैंने स्टॉक में लॉन्ग टर्म के लिए खरीदारी कर रखी है। देखिए, मैं यहाँ पे शॉर्ट टर्म में स्विंग ट्रेडिंग के लिए इस वीडियो को बिल्कुल नहीं बना रहा हूँ। सिर्फ अगर लॉन्ग टर्म की वजह से अगर आप इस स्टॉक के ऊपर बाई वगैरह करना चाहते हैं तो ये वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक अच्छे खासे ब्रेकआउट के बाद में रिटेस्ट भी हो चुका है और बहुत ही अच्छा स्टॉक है। अब देखें, जिस स्टॉक के बारे में बात कर रहे हैं आज के इस वीडियो के अंदर, स्टॉक का नाम है टाटा मोटर का और छह सौ सत्तावन रुपये इस समय भाव चल रहा है। और यहाँ पे आपको टाइम नजर आ रहा होगा, देखिए तीन बज के और दस मिनट हुआ है और अभी लगभग बीस मिनट और है मार्केट क्लोज होने में, तो उम्मीद है इसी के आसपास टाटा मोटर की क्लोजिंग देखने को मिलेगी। और यहाँ पे अभी आपको मालूम है कि Tata टेक्नोलॉजी का आईपीओ आने वाला है, जो हमारी टाटा मोटर की सब्सिडरी कंपनी है। तो जैसे ही आईपीओ की डेट आ जाएगी, प्राइस वगैरह आ जाएगी Tata टेक्नोलॉजी की, तो वहाँ पे टाटा मोटर के स्टॉक के अंदर भी तेजी देखने को मिलेगी। तो चलते हैं चार्ट पे और देखते हैं किस तरह का हमको टाटा मोटर का चार्ट लग रहा है। अब यहाँ पे एक DISCLAIMER है, इस स्टॉक्स के बारे में खरीदारी बिकवाली करने की मेरी कोई राय नहीं है। जो भी कुछ आपको करना है भैया अपने वित्तीय सलाहकार की राय ले लेना। मैं सिर्फ टाटा मोटर के चार्ट की एनालिसिस करके बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों, अगर आप हमारे फ्री TELEGRAM CHANNEL के साथ ज्वाइन होना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने TELEGRAM CHANNEL का लिंक दे रखा है, वहां जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं। आज ही हमने टेलीग्राम के ऊपर टीआरएफ को दिया था स्विंग ट्रेडिंग के लिए दो सौ बासठ रुपये पे दो सौ बयासी स्टॉक जाके आया था। हमने वहां पे वाबाग को भी दिया था, वाबाग के अंदर अच्छी तेजी देखने को मिली थी। ग्लेनमार्क फार्मा के स्टॉक भी हमने दिया था। तो अगर आप ज्वाइन होना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहां जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं। अब अपने पास में सबसे पहले टाटा मोटर का ये जो चार्ट है, ये एक मंथली चार्ट है और इस मंथली चार्ट के अंदर यहाँ पे जो अपने पास में छह सौ रुपये का जो लेवल था वो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था। यहाँ पे दो हज़ार पंद्रह में देखिए ये यहाँ पे इसने छह सौ का लेवल टच किया, दो हज़ार सोलह सत्रह में किया, यहाँ पे डोजी बना के स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही थी। और ये जो हाई बना था ये पाँच सौ पचास रुपये के पास में बना था। और यहाँ पे देखें, मतलब दो हज़ार पंद्रह से लेके तेईस, लगभग आठ साल के बाद टाटा मोटर के अंदर यहाँ पे ब्रेकआउट होता हुआ नजर आ रहा था। और अगर हम यहाँ पे देखें प्राइस एक्शन की बात करेंगे तो बहुत शानदार एक अप ट्रेंड के अंदर चल रहा है। तो यहाँ पे अपने पास में इस तरह से हायर हाई व हायर लो बनाते हुए अपना टाटा मोटर का स्टॉक यहाँ पे चल रहा है। और देखिए अगर मंथली कैंडल में देख रहा हूँ तो मंथली कैंडल में देखेंगे तो ब्रेकआउट के बाद में स्टॉक देखिए अपने कंसोलिडेशन हो रहा है, एक इनसाइड कैंडल बना रहा है, तो वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। पहले इसको हटा देता हूँ मैं, ठीक है जी। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अपने पास ब्रेकआउट कैंडल थी। इस ब्रेकआउट कैंडल के बाद देखिए तीन मंथ हो चुके हैं, इसी के अंदर अपना टाटा मोटर का स्टॉक यहाँ पे काम कर रहा है। तो अगर यहाँ पे मंथली कैंडल के इनसाइड कैंडल का ये ब्रेकआउट होता है तो टाटा मोटर के स्टॉक के अंदर अच्छी तेजी आ सकती है। और हमने भी आपको कहा था कि ज़्यादा से ज़्यादा 10% का लॉस हमको टाटा मोटर के स्टॉक के अंदर यहाँ पे आता हुआ नजर आता है। तो ये था अपने मंथली चार्ट था। मंथली चार्ट के ऊपर हमने देखा कि किस तरह का यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है। कि अगर मैं यहाँ पे एक चार्ट पैटर्न की बात करूंगा तो टाटा मोटर के स्टॉक के अंदर एक inverted head and shoulder chart pattern का ब्रेकआउट हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अपने पास में एक लेफ्ट शोल्डर हो चुका है और लेफ्ट शोल्डर के बाद में ये अपने पास हेड हो चुका है, हेड के बाद राइट शोल्डर हो चुका है। अब आप ये लोग कहेंगे कि इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर तो चार्ट के बॉटम पे बनना चाहिए, ये तो आप एकदम चार्ट के टॉप पे बता रहे हो। देखिए inverted head and shoulder chart pattern chart के बॉटम पे भी बनता है, चार्ट के टॉप पे भी बनता है, है ना। तो चार्ट के टॉप पे भी अच्छी तरह से काम करता है अपना inverted head and shoulder chart pattern, जो टाटा मोटर के स्टॉक के अंदर बन चुका था और यहाँ पे लगभग 500 के आसपास का स्टैंड लाइन का यहाँ पे ब्रेकआउट दे चुका था, है ना। अभी हमने जो आपको देखिए ये जो 600 का रेजिस्टेंस बताया था ना, वहाँ पे सिर्फ 3 बार स्टॉक टच हुआ है, लेकिन इस ट्रेंड लाइन के पास देखेंगे, देखिए एक बार, दो बार, तीन बार टच होके यहाँ पे ब्रेकआउट दे चुका। तो हमारा जो एंट्री का लेवल था ना वो पाँच सौ रुपये के आसपास का था, जो मैंने अभी वीडियो के शुरू में ये कहा था ना आपको कि 500 के आसपास मेरी खरीदारी है टाटा मोटर के स्टॉक के अंदर, वो खरीदारी मैंने इसी ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट पे यहाँ पे टाटा मोटर के स्टॉक के अंदर ली थी। तो चलते हैं वीकली चार्ट पे और देखते हैं वहाँ पे किस तरह का ब्रेकआउट रिटेस्ट हुआ है। देखिए अब अपन टाटा मोटर के एक वीकली चार्ट पे आ चुके हैं। वीकली चार्ट पे जो भी हमने मंथली चार्ट पे देखा था ये अपने पास ब्रेकआउट थे, है ना। अब ब्रेकआउट पे आप यहाँ पे देखिए किस तरह से अपना यहाँ पे स्टॉक रिटेस्ट हुआ है। तो मैं यहाँ पे चार्ट को देखिए जूम करके आपको दिखाता हूँ। चलिए जी, ये अपने पास में स्टॉक आ चुका है टाटा मोटर का चार्ट वीकली पे। अब देखिए ये जो ब्रेकआउट लेवल था अपना, है ना, इस ब्रेकआउट लेवल को अगर यहाँ पे देखेंगे तो अपने पास में एक डोजी कैंडल बन चुकी है और ये जो लो लगा था इस लो को अगर मैं यहाँ पे मार्क करके देखूं तो ये अपने पास में लो सीधा सीधा छह सौ रुपये के पास आ रहा, हम राउंड फिगर में छह सौ रुपये लेके चलेंगे। तो अब जो टाटा मोटर के अंदर आपका जो एसएल होना चाहिए वो छह सौ रुपये एक यहाँ पे क्लोजिंग, वीकली क्लोजिंग के छह सौ रुपये का आपका यहाँ पे एक एसएल होना चाहिए। और अगर यहाँ से आपको खरीदारी करनी है तो निश्चित तौर पे आप खरीदारी कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट टाटा मोटर के स्टॉक के अंदर देखने को मिल रहा है। सिर्फ यहाँ से देखिए छह सौ पचपन रुपये स्टॉक का भाव चल रहा है, तो सीधा सीधा एक दस परसेंट का अपन को रिस्क लेना है यहाँ पे टाटा मोटर के स्टॉक के अंदर। जो रिवार्ड है वो बहुत ज़्यादा है, नौ सौ पचास तक के टारगेट टाटा मोटर के स्टॉक के अंदर आ सकते हैं। मैं तो भैया टाटा मोटर के चार्ट के ऊपर बहुत बुलिश हूँ और मैं तो कहूँगा कि इस स्टॉक के अंदर निश्चित तौर पर आपको निवेश करना चाहिए। तो इस तरह से देखिए दोस्तों हमने टाटा मोटर के चार्ट की एनालिसिस करके आपको बताया है किस तरह का चार्ट चल रहा है, किस तरह के ब्रेकआउट हुए हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। और देखिए अगर किसी भी गिरावट के अंदर अगर आप देखिए सोच रहे हैं कि भैया यहाँ पे हमको एक स्टॉक के अंदर गिरावट देखती नजर आ रही है, टाटा मोटर के स्टॉक के अंदर छह सौ सत्तर रुपये से स्टॉक यहाँ पे छह सौ पचपन पे आ चुका है, कोई बात नहीं है, गिरावट आने दीजिए। अगर किसी भी कंडीशन में छह सौ रुपये के आसपास आ जाता है तो वहाँ पे जैसे ही कोई रिवर्सल कैंडल बन जाती है भैया बाई कर लेना। जैसे यहाँ पे देखिए डोजी कैंडल बनी ना, ऐसे कोई जैसे रिवर्सल कैंडल बन जाती है तो इस स्टॉक के अंदर आप निवेश कर सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आए तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।